हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपनी चैनल Jyoti making में। मैं ज्योति आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आप सबको माँ भगवती का दर्शन कराने वाली हूँ। तो आज मैं आप सबको सखरा माँ भगवती का दर्शन कराने वाली हूँ। और वीडियो को अंत तक देखिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं यहाँ आ चुकी हूँ मेन गेट पे। यहाँ से अंदर जाया जाता है माँ भगवती का दर्शन करने के लिए। तो जो आप फूल घर से लाए हैं या फूल नहीं लाए हैं तो आप फूल और प्रसाद यहाँ ले सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये फूल और प्रसाद गेट के दोनों साइड से इस तरह से सजा हुआ है। तो आप फूल और प्रसाद ले सकते हैं। तो मैं यहाँ फूल घर से ही लाई हूँ और श्रृंगार का सामान और प्रसाद यहाँ लेने वाली हूँ। यदि आप कुछ भी नहीं लाए हैं तो यहाँ फूल और प्रसाद और श्रृंगार की सामान चढ़ाए जाते हैं। तो यहाँ मैं अब प्रसाद ले रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मेरे हस्बैंड जी यहाँ प्रसाद ले रहे हैं। तो मैं फूल और श्रृंगार का सामान जो है घर से ही लाई हूँ। तो एक बार मैं आप सबको बाहर का नज़ारा भी दिखाती हूँ। ये इस तरह से यहाँ दुकानें सजी हुई है। तो अब मैं चलती हूँ पूजा करने के लिए। तो प्रसाद भी यहाँ ले चुकी हूँ। तो यहाँ मैं गेट पर आ चुकी हूँ।
हूँ।
यहाँ किस तरह से टेबल पर प्रसाद और ये फूल किस तरह से डाली में यहाँ सजाया हुआ है। तो यहाँ श्रृंगार और नारियल चढ़ाया जाता है और श्रृंगार में आप जो भी चढ़ा सकते हैं, बिंदी और चूड़ियाँ जो चढ़ा सकते हैं, फूल ये सब चढ़ाया जाता है। तो एक डाली में यहाँ करके सजाया जाता है और यदि आप नहीं घर से लाए हैं तो यहाँ खरीद भी सकते हैं। यहाँ मैं घर से ही लाई हूँ और देखिए दूसरी ओर भी किस तरह से ये सजा हुआ है। तो यहाँ मुख्य है कि प्रसाद और श्रृंगार की वस्तुएँ और फूल चढ़ाई जाती है। तो यहाँ मैं प्रसाद भी ले चुकी हूँ। तो मैं जा रही हूँ अंदर। तो अंदर मैं अब पूजा करने के लिए जा रही हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये किस तरह से माँ भगवती के बाहर का नज़ारा है। तो इस तरह से यहाँ अंदर जाया जाता है। तो मैं जा रही हूँ अंदर।
दोस्त।
तो ये मंदिर जो है नेपाल में पड़ता है और ये मंदिर में जो माँ भगवती है उनकी बहुत बड़ी असीम कृपा है। यहाँ जो भी मन्नतें दिल से मांगी जाती है वो पूरा होता है। तो इसलिए यहाँ बहुत भीड़ रहता है। जब भी ये दशहरा के टाइम में आप आइए तो बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। दोस्तों, ये मंदिर जो है नेपाल में पड़ता है, इंडिया से थोड़ी ही दूरी के बाद ये मंदिर पड़ता है। तो बस ये समझिए इंडिया के बाद बस पाँच मिनट का ही रास्ता है। तो दोनों नेपाल और इंडिया के बॉर्डर पर ही पड़ता है। तो दोस्तों, इसमें यहाँ नेपाल का जो है पैसा या कोई भी सामान आप नेपाल का ही मिलता है। दोस्तों, यहाँ माँ भगवती की बहुत बड़ी असीम कृपा होती है। तो यहाँ जो है बहुत दूर दूर से दर्शक सब आते हैं, यहाँ पूजा करते हैं और मन्नतें मांगते हैं। तो बहुत सारे दर्शक की मन्नतें यहाँ पूरी होती है। तो यहाँ शादी से लेकर मुंडन हो या उपनयन हो, सब यहाँ होता है। यहाँ पंडित जी सारे सब व्यवस्था यहाँ है। तो ये देखिए दोस्तों, ये है निकासी द्वार और ये है प्रवेश द्वार। तो दोनों थोड़ा सा क्लोज है। तो यहाँ मैं प्रवेश द्वार से जा रही हूँ अंदर माँ भगवती के प्रांगण में। तो ये देखिए दोस्तों, माँ भगवती के प्रांगण में आ चुकी हूँ। तो ये अब मैं मंदिर का नज़ारा एक बार पुनः दिखाती हूँ। तो अब मैं चलती हूँ यहाँ पूजा करने के लिए। तो पूजा करने के लिए मैं पहले यहाँ हाथ पाँव धोआ जाता है, उसके बाद माँ भगवती के प्रांगण में पूजा करने के लिए जाया जाता है। तो मैं यहाँ पहले चलती हूँ, हाथ पाँव धो लेती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये कितना सुंदर से ये गेट बना हुआ है, गणपति बप्पा जी का मूर्ति लगा हुआ है और दोनों साइड से कितना सुंदर लग रहा है। तो सीढ़ी से होते हुए यहाँ नीचे जाना है। तो नीचे के बाद नीचे हाथ पांव धो के उसके बाद मंदिर में अंदर जाया जाता है। तो यहाँ पहले हस्बैंड जी पहले यहाँ हाथ पाँव धो लेते हैं, उसके बाद मैं धोऊंगी। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ कितना सुंदर एकदम हरा हरा पानी है। तो यहाँ जो है सो बहुत सुंदर हरा हरा पानी रहता है। तो इनका तो हो गया है, अब मैं हाथ पाँव धो लेती हूँ। और यहाँ सबसे पहले शरीर पर जल छिड़क के सूर्य देवता को जल चढ़ाया जाता है। तो पहले मैं यहाँ सूर्य देवता को जल चढ़ा देती हूँ, उसके बाद मैं चलूँगी मंदिर में पूजा करने के लिए। तो यहाँ मैं पहले सारे पूजा की सामान जो है मैं सजा लेती हूँ यहाँ साफ़ करके। तो यहाँ मैं साफ़ कर ली हूँ, तो मैं सारा पूजा का सामान यहाँ सजा ली हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये मिठाई और ये जो है यहाँ फूल ली हूँ। और एक डाली में मैं यहाँ श्रृंगार का सारा सामान और चुंदरी और नारियल सारा सामान मैं ले चुकी हूँ। तो अब मैं चलती हूँ मंदिर। एक बार मैं आप सबको ये पोखरे का नज़ारा दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना सुंदर से ये पोखरे का नज़ारा है। तो यहाँ फिर मैं ऊपर जा रही हूँ, अब लाइनिंग में लगना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ दो लाइनिंग लगाया जाता है, एक लेडीज का और एक जेंट्स का। तो यहाँ लेडीज में बहुत भीड़ है दोस्तों, ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा भीड़ है।
तो मैं यहाँ लग चुकी हूँ लेडीज़ लाइन में। तो जेंट्स में तो बहुत ही कम था तो ये आगे जा चुके हैं और मैं पीछे ही हूँ। तो यहाँ मैं आ चुकी हूँ मंदिर। तो मंदिर में मैं सबसे पहले यहाँ पूजा कर लेती हूँ। यहाँ मैं पंडा जी को प्रसाद और श्रृंगार की वस्तुएँ दे दी हूँ चढ़ाने के लिए और ये चढ़ा दिए हैं। तो अब यहाँ मैं प्रार्थना कर लेती हूँ। उसके बाद मैं आप सबको ऊपर से नज़ारा दिखाऊँगी माँ भगवती को किस तरह से सजाया गया है और मंडप भी बनाया गया है। ये देखिए दोस्तों कितना भीड़ है। तो ये मैं ऊपर से आप सबको नज़ारा दिखाती हूँ और ये देखिए फूलों से किस तरह से माँ भगवती का मंडप सजाया गया है। तो इस तरह से माँ भगवती का मंडप फूलों से सजाया गया है। यहाँ जो है माँ भगवती का जो है यहाँ बाहर से ही पूजा की जाती है। मंदिर में जाइए, बस साइड से ही यहाँ प्रसाद और फूल चढ़ाया जाता है। तो यहाँ दो पंडा जी रहते हैं, उसको दे दिया जाता है। अब जो भी चढ़ाने की वस्तुएँ होती है तो ये पंडा जी चढ़ाकर भोग लगाकर दे देते हैं। जिसका जो सामान है तो यहाँ तो पूजा संपन्न हो चुकी है। तो अब मैं चलती हूँ बाहर। यहाँ मैं निकासी द्वार पर आ चुकी हूँ तो और ये निकासी द्वार पर मैं आ चुकी हूँ। तो ये मैं बाहर का नज़ारा दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये निकासी द्वार है। यहाँ से बाहर जाया जाता है पूजा खत्म होने के बाद। और यहाँ देखिए बाहर में किस तरह से नाटक किया जाता है। यहाँ बजरंग बली जी बने हुए हैं और कितना अच्छा भजन कीर्तन होता है। तो भजन कीर्तन होता है तो यहाँ पूजा हो चुकी है खत्म। तो अब मैं यहाँ बाहर जा रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, बाहर अंदर जो है नारियल चढ़ाकर बाहर में इसे फोड़ा जाता है। तो यहाँ छोटी सी माँ भगवती की मूर्ति है। तो यहाँ नारियल फोड़ने के बाद उस पर जल चढ़ाया जाता है। तो जल चढ़ाने के बाद मैं चलती हूँ बाहर। और यहाँ जो है एक पंडा जी बैठे हुए रहते हैं, एक इस साइड से और एक इस साइड से। तो पूजा ख़त्म होने के बाद यहाँ चंदन लगाया जाता है और कच्चे धागे कलाई पर बांधे जाते हैं। तो पहले मैं यहाँ पूजा ख़त्म कर लेती हूँ। तो यहाँ माँ भगवती का पूजा तो ख़त्म हो चुका है। तो अब मैं आगे चलती हूँ और दूसरे मंदिर में मैं पूजा कर लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैं बाहर से एक बार पुनः फिर मैं नज़ारा दिखाती हूँ माँ भगवती का, माँ भगवती के मंदिर का। तो ये देखिए दोस्तों, कितना सुंदर सी माँ भगवती का मंदिर है। तो मैं आगे यहाँ जो मंदिर है, यहाँ मैं आ चुकी हूँ। यहाँ है शनि देवता का मंदिर। यहाँ शनि देवता के मंदिर में दोस्तों जल नहीं चढ़ाया जाता है, यहाँ तेल चढ़ाया जाता है। तो यहाँ तेल चढ़ा के इसका पूजा किया जाता है। तो अब मैं चलती हूँ दूसरे मंदिर। यहाँ गणेश जी और विष्णु जी का मंदिर है। अब मैं आ चुकी हूँ भोलेनाथ के मंदिर में। यहाँ भोलेनाथ जी का मंदिर है। तो उसके बाद यहाँ बजरंगबली जी का मंदिर है। तो यहाँ बजरंगबली जी की पूजा की जाती है। तो दोस्तों अब मैं चलती हूँ ये यहाँ लास्ट मंदिर में।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैं लास्ट मंदिर आ चुकी हूँ। तो लास्ट में देखिए किस देवता जी का मंदिर है। यहाँ नाग देवता का मंदिर है। तो ये देखिए दोस्तों, ये कितना बड़ा सा ये नाग देवता का मंदिर भी है। यहाँ लास्ट में पूजा की जाती है। सारे मंदिर में पूजा करने के बाद ये देखिए दोस्तों, ये नाग देवता के मंदिर में ये चारों साइड से कितना अच्छा झाड़ी लगा हुआ है। तो यहाँ कहते हैं कि यहाँ जो है नाग देवता के मंदिर में यहाँ ओरिजिनल नाग भी रहते हैं, बट मैं अभी तक नहीं देखी हूँ तो पता नहीं रहता है कि नहीं, लेकिन यहाँ इस झाड़ी में कहते हैं ओरिजिनल नाग भी रहता है। तो यहाँ भी पूजा की जाती है। तो ये अब मैं पूजा हो चुकी है ख़त्म, तो मैं चलती हूँ बाहर का नज़ारा एक बार पुनः मैं दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये बाहर में किस तरह से बगीचा सजा हुआ है। तो सब यहाँ पूजा करके थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, उसके बाद जो घर जाना चाहते हैं तो घर जाते हैं या नाश्ता जो भी अपना करने का होता है कर लेते हैं। तो बस पूजा हो चुकी है ख़त्म। तो यहाँ मैं आपको ये पोखरे का नज़ारा दिखाती हूँ। दोस्तों, इस पोखरे के चारों साइड से सीढ़ी बना हुआ है। तो जो घर से स्नान नहीं करके आते हैं तो वो यहाँ स्नान भी करते हैं और पूजा का सारा सामान यहाँ खरीद कर पूजा भी कर सकते हैं। यहाँ सब चारों साइड से आप देख सकते हैं कितना सुंदर तरह से यहाँ सीढ़ी बना हुआ है। तो यहाँ सब पूजा करने के लिए यहाँ हाथ पाँव धोते हैं और सामने के द्वार से जल लेकर के पूजा करने के लिए जाते हैं। तो यहाँ हो चुकी है पूजा खत्म। तो यहाँ कच्चा धागा बांध रहे हैं और यहाँ कुमकुम भी लगा रहे हैं कच्चा धागा बांधने के बाद। तो यहाँ पूजा हो चुकी है संपन्न। दोस्तों, आप सब भी एक बार माँ भगवती का दर्शन करने ज़रूर आइएगा, क्योंकि यहाँ माँ भगवती का दर्शन बहुत ही अच्छी तरह से होता है और सारी मन्नतें पूरी होती है। तो ऐसे ही मेरे चैनल पर बने रहिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।